नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मुँह में पानी ला देने वाली बहुत ही यूनिक और एकदम ही स्पेशल चाट। इसके सामने सब आपको फीका लगेगा। चा, इस चाट के सामने इसमें सामान कम लगेगा, मेहनत कम लगेगी और स्वाद आएगा वो भी चटकारे जैसा। इस तरह से आप ज़रूर से ट्राई करके देखिए, बच्चे बड़े बहुत ही पसंद से खाएँगे इस चाट को। और बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है इसे बनाने का। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर लिए हैं मैंने तीन टमाटर लिए हैं और बड़े साइज़ के टमाटर लेना है और इसे अच्छे से धो के फिर पोंछ लिया है। अभी हमने लिया है एक बाउल लिया है, इसमें डाल देंगे एक कटोरी बेसन डाल देना है। अभी हम डालेंगे इसमें हल्दी डालेंगे एक चौथाई चम्मच और डालेंगे नमक स्वादानुसार और इसमें डालेंगे अभी पानी डाल देंगे और पानी डालकर इसका अच्छा गाढ़ा सा घोल बना लेना है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका इस तरीके से देखिए अच्छा गाढ़ा घोल बना लेना है। और यहाँ पर देखिए हमारा घोल बनकर रेडी हो चुका है। इस तरह से गाढ़ा घोल बना लेना है। अभी हमने रखे कढ़ाई, इसमें डाल देते हैं तेल। तेल को अच्छा गर्म कर लेना है और यहाँ पर देखिए तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी हम एक घोल में डाल देंगे टमाटर को और टमाटर के ऊपर इस तरह से अच्छे से घोल डाल देंगे और ये जो है उसे अभी हम डाल देते हैं तेल में और इसे अच्छे से दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होते तक पकाना है। अभी हम इसे पलटा देते हैं, एक साइड से हो गया है ये। अभी हम इसे दूसरे साइड से पका लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगती है इस तरह से चाट बनाएंगे खाने में तो। और यहाँ पर देखिए ये हमारा पक चुका है। अभी हम इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह अभी हम सभी बना लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर भी आया है इसके ऊपर। खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है इस तरीके से यह चाट। आप लोग इस तरीके से चाट को ज़रूर से ट्राई कीजिए। यहाँ पर देखिए हमारे टमाटर के बोंडे बनकर रेडी हो चुके हैं। अभी हमने लिया है एक चक्कू। चक्कू से इसको इस तरह से बीच से कट कर लेना है और इसकी जो कटोरी है उसे अलग निकाल लेना है। इस कटोरी में ही आज हम चाट बनाने वाले हैं। ये देखिए ये जो कटोरी है उसे अलग निकाल लेते हैं। इसी तरह अभी हम सभी टमाटर की कटोरी को अलग निकाल लेंगे। यहाँ पर देखिए सभी कटोरियों को अलग कर लिया है। अभी हमने एक बाउल लिया है, इसमें डाले हैं ये जो टमाटर थे उसे डाल दिया है और इसे हाथों से इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी हम डाल देंगे इसमें दो कटोरी मुरमुरा डाल देंगे चाट बनाने के लिए।
देखिए, दो कटोरी मुरमुरा डाल दिया है। अभी हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक डाल देना है स्वादानुसार और इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस। इससे बहुत ही बढ़िया खट्टा मीठा चटपटी सी यह चाट बनेगी और बारीक कटी प्याज डाल देंगे, हरा धनिया डाल देंगे थोड़ा सा और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर ये देखिए सभी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अभी हम इसे डाल देते हैं, यह जो कटोरी रखे थे उसमें डाल देते हैं इन सभी को। इस तरह से थोड़ा थोड़ा डाल देना है। बहुत ही टेस्टी लगती है इस तरीके से यह चाट। अभी हम डाल देंगे इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा दही डाल देंगे। आपके पास इमली की चटनी है तो वो भी डाल सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छे खट्टी मिट्टी लगेगा यह चाट। अभी हम डाल देंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर थोड़ा थोड़ा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा डालना है। और डालेंगे इसमें अभी हम बारीक कटी प्याज से गार्निश करेंगे इसे। ये देखिए इस तरह से। और डालेंगे इसके ऊपर अभी बारीक सेव डाल देंगे। इससे भी बारीक सेव से भी इसे गार्निश करेंगे। बहुत ही टेस्टी बनती है इस तरीके से यह चाट। अभी हम डालेंगे इसके ऊपर हरा धनिया पत्ती। और ये लीजिए, हमारे टमाटर की चाट बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। चटकारेदार झटपट बनने वाली लग रही है। एकदम मज़ेदार, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल। वाह सुपर सारे फ्लेवर, खट्टा, मीठा, तीखा, चटपटा, सब कुछ इसमें मिलेगा आपको। वाह इतनी बढ़िया बनी है। आप इसे एक बार बनाएँगे, खाते ही रह जाएँगे। बाय बाय दोस्तों।